हेलो एंड welcome, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके और हमारे चैनल हेल्पर CUET preparation में। तो यहाँ पे मैं फिजिक्स का सिलेबस डिस्कस करने वाला हूँ, जो कि NCERT class twelfth level का आपका सिलेबस होने वाला है। जो भी स्टूडेंट NCET exams 2024 की तैयारी करना चाहते हैं फ्री में, वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। यहाँ पे आपको फ्री में ही क्लासेस प्रोवाइड कराई जाएगी। और अभी मैं एक एक करके सिलेबस वीडियो बना रहा हूँ सारे सब्जेक्ट का। और सिलेबस वीडियो जब मैं बना लूँगा एक हफ्ते के बाद, एक हफ्ते अभी टाइम लगने वाला है पूरा सिलेबस कवर करने में, जितने सब्जेक्ट का अभी तक सिलेबस अवेलेबल है। उसके बाद मैं एक एक सब्जेक्ट के ऊपर डिटेल में वीडियो अपलोड करना शुरू करूँगा। तो फ्री क्लासेस आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराई जाएगी। और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। काउंसलिंग, एडमिशन, सारी परेशानी, जो भी आपकी परेशानी भी होगी, पर्सनल डाउट भी होगा, उसे भी लाइव सेशन के जरिए सॉल्व किया जाएगा। और हंड्रेड परसेंट सारे कुछ फ्री में रहने वाला है। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे ही मिलेगा, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो चलिए देखते हैं क्या है NCET 2024 के फिजिक्स का सिलेबस। तो ये सिलेबस ट्वेल्थ लेवल का ही होने वाला है NCERT का, जैसा कि मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। इस, इस सेक्शन से आपको 25 क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे फिजिक्स में, और ऑल क्वेश्चन जो है कंपलसरी नेचर का होने वाला है। यहाँ पे मैं सिर्फ ब्रीफ में ही इस सिलेबस को कवर करूँगा, डिटेल में अगर मैं कवर करने लगूँ तो ये वीडियो एक घंटे से भी ज़्यादा का हो जाएगा। यहाँ पे जो मेन मेन टॉपिक है वही मैं आपको केवल बताते चलूँगा, जिसे आप लोग नोट कर सकते हैं या इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। सबसे जो पहला टॉपिक है यूनिट वन में वो है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स। यहाँ पे इससे संबंधित आपको लॉ से संबंधित, फोर्स से संबंधित क्वेश्चन पूछा जाएगा। टू पॉइंट के बीच में क्या फोर्सेस होता है, मल्टीपल चार्जेस क्या होते हैं। इसके बाद इलेक्ट्रिक फील्ड से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या होता है। इसके बाद जो लॉ होते हैं उसको आप अच्छे से याद कर लीजिएगा तो काम बन जाएगा। और हर एक यूनिट से कम से कम आपके ये सब टॉपिक भी मेन मेन है, हर एक यूनिट से कम से कम चार से पाँच क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे और सारे का आपको आंसर देना होगा। और हर यूनिट से ही चार पाँच क्वेश्चन पूछे जाएंगे। लेकिन ये जितना सिलेबस दिया है सारा आपका इंपॉर्टेंट नहीं है, कुछ टॉपिक इतने इंपॉर्टेंट है जिसका वेटेज बहुत ज़्यादा होता है। तो जो मैं टिक कर रहा हूँ उसको नोट करते जाइएगा आप लोग, और इसका स्क्रीनशॉट भी लेके रखिए। जो भी एप्लीकेशन से रिलेटेड है या लॉ से रिलेटेड है या कोई थ्योरम है जहाँ पर भी, वो आपको डेफिनेटली याद करना है। और इससे रिलेटेड मैंने देखा है काफ़ी सारे क्वेश्चंस में कि लॉ से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं। अगर हम यूनिट टू की बात करें तो यहाँ पे करंट इलेक्ट्रिसिटी से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जो इम्पोर्टेंट है उसे मैं टिक कर रहा हूँ, उसे आप लोग एक बार देख लीजिएगा। Carbon, colour code of carbon, ये सब जो रिलेटेड है, ये लॉ से रिलेटेड यहाँ भी है, ये सब बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको मत छोड़िएगा।
अगर हम यूनिट थ्री की बात करें तो magnetic effect of current and magnetism से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे। यहाँ पे भी लॉ यहाँ पे दिया हुआ है, लॉ को बिल्कुल नहीं छोड़ना है। लॉ से रिलेटेड जो भी लॉ हो, लॉ हो यानी कि जो भी नियम बनाया गया है जिसके भी द्वारा, जिस भी साइंटिस्ट के द्वारा, उसको एकदम हंड्रेड परसेंट याद करके जाना है, हंड्रेड परसेंट इस कंसेप्ट को समझ लेना है और इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे ही आएंगे एग्जाम्स में। ये जो मैं टिक कर रहा हूँ ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। इसके बाद ये सारे पॉइंट्स, ये, ये और ये, ये सब सारे इम्पोर्टेंट है। ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ अंदाजे पर ही टिक कर रहा हूँ, ये क्वेश्चंस मैंने देखे इससे रिलेटेड ज़्यादा आते हैं। वैसे तो सारे सिलेबस ही इंपॉर्टेंट है जो जो टॉपिक दिया है, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक ऐसे होते हैं जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं और उससे क्वेश्चंस आता ही आता है। अब बात कर लेते हैं यूनिट फोर की। तो यूनिट फोर में आपके इलेक्ट्रोमैग्नेटिक से संबंधित क्वेश्चन आएंगे और एसी जो करंट होता है, अल्टरनेटिव करंट, उससे रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे। यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक और जो लो है इसमें भी जो अल्टरनेटिव करंट क्या होता है, इसमें करंट वोल्टेज से संबंधित क्वेश्चन, एम्पियर से रिलेटेड क्वेश्चन, एलसीआर सीरीज से रिलेटेड, सर्किट से रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। अगर हम यूनिट फाइव की बात बात करें तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स ये टॉपिक है, इससे रिलेटेड भी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और जो मैं टिक कर रहा हूँ वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। इस सभी का स्क्रीनशॉट लेकर रखिएगा। अगर हम ऑप्टिक्स की बात करें तो ऑप्टिक्स में भी काफ़ी सारे यहाँ पे टॉपिक आपसे पूछे जाएंगे। रिफ्लेक्टिव मिरर से रिलेटेड, मिरर फार्मूला, लाइट से संबंधित, स्कैटरिंग ऑफ लाइट, ये सब जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है मैं बता रहा हूँ। आई वाई से रिलेटेड भी आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। वेब ऑप्टिक्स क्या होता है, ये जो जितने मैं टिक कर रहा हूँ ये सारे इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रूर कवर करके जाइएगा एग्जाम्स में। इसके बाद है आपका unit seven, dual nature of matter and radiation, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये दोनों। और इसमें जितना सिलेबस है हंड्रेड परसेंट पूरा ही कंपलसरी है और ये सारे ही टॉपिक से इसमें जितना दिया हुआ है सारे टॉपिक से आपसे क्वेश्चन बनेंगे, एक इसमें एक भी टॉपिक नहीं छोड़ना है। और ये जो अगला यूनिट है वो एटम से रिलेटेड क्वेश्चन इसमें पूछा जाएगा। इसमें भी जो मॉडल है वो आप देख सकते हैं, काफ़ी सारा मॉडल है, मॉडल से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं। इसको आपको हंड्रेड परसेंट देख के ही जाना है। जो भी मॉडल है, लो है, इससे रिलेटेड जितने साइंटिस्ट का नेम है उस सबको याद कर लीजिएगा, काफ़ी क्वेश्चंस बनेंगे। और इसके बाद जो एनटीए का एग्ज़ाम पैटर्न है उसमें काफ़ी सारे लॉ से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं और वो कैसे बने हैं और वो क्यों बने थे, इन सबको ज़्यादा फोकस करना है। क्योंकि एनटीए का मॉडल मैंने देखा है काफ़ी सारे क्वेश्चंस का, जो भी हिस्ट्री या ज्योग्राफी या किसी भी सब्जेक्ट का साइंस के अलावा भी, उसमें भी सेम यही होता है। जो मेन होते हैं उससे रिलेटेड वो ज़्यादा क्वेश्चन पूछते हैं, वो भी घुमा फिरा के। तो आप डायरेक्ट पढ़ के जाएंगे, समझ के नहीं जाएंगे अच्छे से टॉपिक को, तो आप कर भी नहीं पाएंगे क्वेश्चंस को। अगर यूनिट नाइन की बात करें तो इलेक्ट्रिक डिवाइसेस से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसमें एनर्जी बैंड और सॉलिड बैंड से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे। कंडक्टर क्या है, इंसुलेटर क्या है, सेमी कंडक्टर से रिलेटेड, सेमी कंडक्टर डायोड से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे।
और ये पूरा टॉपिक जो इलेक्ट्रो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस से रिलेटेड है वो हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन आना ही आना है एग्जाम्स में। वैसे तो हर टॉपिक से क्वेश्चन आएंगे, लेकिन जो मैं टिक कर रहा हूँ वो इंपॉर्टेंट ज़्यादा है। और इसके बाद यूनिट टेन की बात करें तो कम्युनिकेशन सिस्टम, इसमें आपसे आपसे क्या पूछा जा सकता है, इसमें elements of communication system, block diagram only. इसके बाद सिग्नल से रिलेटेड जैसे स्पीच टीवी कैसे करता है, डिजिटल डाटा क्या होता है, बैंडविड्थ क्या होता है, वेब प्रोग्रामिंग कैसे काम करता है, नीड ऑफ मॉड्यूलेशन क्या है, ये सब जो टॉपिक है सारे आपको कवर करने जाना करके जाना है। छोटा सिलेबस है लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, काफ़ी हाई मार्क्स आपको यहाँ पे मिलेंगे। छोटे टॉपिक, छोटे छोटे टॉपिक है लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे मैं अभी फिजिक्स का सिलेबस कवर कर चुका हूँ ब्रीफ में। जब मैं क्लासेस एक एक टॉपिक के ऊपर डिटेल में अपलोड करूँगा तो आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। इसका आप लोग स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं, या वीडियो को अगर समझ नहीं आया, कोई डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। ये सारे पीडीएफ जो सिलेबस का मैं कवर कर रहा हूँ ये आपको सारे पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिलेगा, वहाँ से आप लोग टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन हो जाइए और इस पीडीएफ को आप डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching this video. Have a nice day.